अरे दीनू, ये गोपाल कौन है?
आपने पद्मनाभन जी का जे सपुत्र है, तुम्हारी जानकी का बड़ा भाई।
हाँ, जानकी का बड़ा भाई, तब तो मेरा साला हुआ। गोपाल क्या करता है?
जैसे जानकी को भक्ति से लगाव है, वैसे ही गोपाल पर फिल्मों का भूत सवार है।
हाँ,
एक भी फिल्म नहीं छोड़ता। तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, उड़िया भाषा तक की फिल्म भी नहीं छोड़ता।
अरे बाप रे, ऐसा फिल्मों का दीवाना है।
अब गोपाल फिल्म देख देख कर बहुत बोर हो चुका है।
हाँ, वो क्या फिल्मों में काम करने की?
अब उसकी एक नई इच्छा है फिल्मों में काम करने की। हाँ।
देखने में कैसा है?
मुख्यमंत्री चालीस दिनों के लिए विदेश रवाना। अरे रे रे रे, अब ये विदेश जाके क्या करेंगे? अरे जनता के बारे में सोचिए।
Hi daddy, good morning.
Hi Gopal, good morning. Good morning Gopal, कल रात कौन सी फिल्म थी?
वीडी और एच से बचिए, ब्यूटीफुल फिल्म थी डैड।
जरा दूर हटकर बैठ, वीडियो और एड्स से बचिए। इस तरह इंफेक्शन वाली पिक्चर देख के मेरे पास मत बैठा कर, मुझे भी लग जाएगी।
ये लीजिए कॉफी।
अपने बेटे की करतूत देखी?
क्या?
वीडियो और एड्स से बचिए देख कर आया है।
हम्म, क्यों कलाकार, आपके लिए कॉफी लाऊं?
मुझे कॉफी नहीं चाहिए माँ, बॉर्नविटा दो।
हम्म, आज अचानक बॉर्नविटा क्यों?
हाँ माँ, कल ही फिल्मों में काम करने का मौका मिल गया तो रातों में जागकर शूटिंग करनी पड़ सकती है। ये कॉफी पीने से नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है, शूटिंग में कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। हा हा हा, ऐसे सत्यजीत रे ने कहा था।
ये कहने के बाद वो परलोक सिधार गए।
हम्म, क्यों जी, ये फिल्मों के नाम पे दीवाना होकर घूम रहा है, इसके इस थोबड़े को फिल्मों में कभी काम मिलेगा क्या?
इसकी शक्ल सूरत देख के कौन इसको फिल्म में काम देगा? गोपाल, तुम एक काम करो, वीडियो और एड्स से बची वाले डायरेक्टर से मिलो, वो अगली फिल्म बना रहा है, तुम्हें डेफिनेटली चांस देगा।
या
टाइटल है कुछ तो टीबी से बचिए।
हम्म,
ऐसी इन्फेक्शियस फिल्म में ही तुम्हें काम करने का मौका मिल सकता है।
कैसे बाप हो आप, आप ही डिस्करेज करते हो।
तू अपने आप को ऋतिक रोशन समझता है क्या?
अपने दिल से पूछकर बोलिए, क्या मैं किसी भी एंगल से ऋतिक रोशन से कम दिखता हूं? आओ
ऋतिक रोशन तुमसे तो जॉनी लीवर ही अच्छा दिखता है।
छोड़िए पापा, आपको हमेशा मजाक सोचता है। पापा, आपको मेरा एक काम करना होगा।
क्या?
आपका दोस्त कोई राम बच्चन है बोले थे ना, वही जो फिल्मों में नोकझोंक लिखता है पापा, उससे कह के मेरे बारे में भी कुछ नोकझोंक लिखने के लिए बोलिए।
हाँ ठीक है।
आपके इस दोस्त का नाम क्या है?
ओहो, राम बच्चन को तुम नहीं पहचानती हो क्या? पिछले हफ्ते सुपरमार्केट में उसे उसकी पत्नी को तुमसे मिलाया था।
अच्छा अच्छा, वो क्या?
सेम राम बच्चन। भाई दी भाई, तुम एक बात जानती हो? राम बच्चन से बचकर इस फिल्म इंडस्ट्री में कुछ नहीं हो सकता है। बोलूंगा तो आश्चर्य करोगी। हेमा मालिनी की प्रेगनेंसी की खबर धर्मेंद्र से पहले राम बच्चन को पता लगी तो देख लो। लेकिन एक बात है, इस नोक जोक को उसने अकलमंदी से पेश किया था। एक प्रमुख हिंदी अभिनेत्री जल्द ही मां बनने वाली है। उस अभिनेत्री का नाम हे से शुरू होकर नी पर खत्म होता है, बीच में माली भी आता है।
आ, आ,
कोई भी इसे समझ नहीं सका।
पापा, उनसे बोलकर मेरे बारे में भी कुछ ऐसा ही लिखने के लिए बोलिए।
तेरे बारे में क्या नोक झोंक
उभरता हुआ सितारा गोपाल, ऐसा लिखने के लिए बोलिए।
है?
ऊंचाइयां छूता हुआ सितारा गोपाल।
गोपाल, इससे ज्यादा मत उछल, छत पार कर बाहर चला जाएगा।
वो बात नहीं है पापा, उभरता हुआ सितारा गोपाल गा से शुरू होकर यूं में खत्म होने वाली जगहों पर रोज जाता है।
हाँ, हाँ, हाँ।
ऐसा लिखने के लिए बोलिए।
क्या बोला? गोपाल का पास से शुरू होकर यों पर खत्म होने वाली जगह पर रोज आना जाना है। वो कौन सी जगह है जो गा पर शुरू होकर यों पर खत्म होती है? मेरे हिसाब से इस नाम की कोई हीरोइन भी नहीं है, फिर ये कहाँ जाया करता है? वो क्या है जो गा से शुरू होकर यो पे खत्म होता है? हाँ, गंदी गलियों। गोपाल रोज गंदी गलियों में जाया करता है।
ओहो बस कीजिए, अगर इसी रफ्तार से बाप बेटे में खिटपिट चलती रही तो हमारे घर के बारे में पेपर में नोक झोंक छप गई तो हैरान मत होना।
डेफिनेटली वो दिन दूर नहीं है, बहुत कुछ करेगा।
छोड़िए पापा,
मैथिली, जानकी कहाँ है?
क्या है? अंदर एग्जाम की तैयारी करी है।
जानकी एग्जाम की तैयारी कर रही है। गुड। गोपाल सुन ले, जानकी तेरी छोटी बहन छुटकी तुमसे तीन साल छोटी है।
क्या है? तीन साल छुटकी इसके लिए छुटकी कहते, नहीं तो दीदी।
किसी ना किसी दिन तेरे नाम की सुपारी जरूर दे दूंगा। मेरी बात सुनो गोपाल, तुझे कोई काम धाम तो नहीं है?
क्या है?
कल मैंने अपने कमरे में टीवी चलाकर देखा था, टीवी में पिक्चर बिल्कुल नहीं आ रही थी, उसमें सिर्फ साउंड आ रही थी। तुम्हारा दोस्त को टीवी रिपेयर करता है ना, उसे क्या कर रेडी करवा दो तो।
हाँ है।
ये कैसा टीवी है जिसमें सिर्फ साउंड आता है, पिक्चर ही नहीं आती है?
आपको पहले ही कहा था कम दाम के झांसे में टीवी मत लीजिए। देख लिया ना, किसी टीवी के कैबिनेट में रेडियो सेट करके आपके सर मर दिया है। रेडियो में पिक्चर नहीं आती, सिर्फ आवाज आती है।
मेरी हर बात में गलती निकालता है तू।
ए, क्या?
मेरी बात ध्यान से सुनो बेटे गोपाल, मुझे समझने की कोशिश करो। वो क्या है, अपनी जानकी है ना तुम्हारी छुटकी, वो टीवी में आने वाली है।
आ, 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 आ,
वो कोई सवाल जवाब का प्रोग्राम जिसे क्विज प्रोग्राम कहते हैं ना, अपनी जानकी टीवी में आने वाली है।
आ, आ, हम्म, आ, ठीक है पापा।
अपनी जानकी टीवी तुम्हारी छुटकी रेडी करवा देना बेटा।
दीनू, अगले गुरुवार जानकी को टीवी पर देख सकते हैं।
यस,
सुन यार, ये क्विज प्रोग्राम की बात कर रहे थे, क्या जानकी इतनी ब्रिलियंट है?
जानकी बहुत ब्रिलियंट है, कोई भी मुकाबला हो सब में जीतती आई है।
हाँ। ओ,
माधव, ध्यान रखना, इस विषय में उसका पलड़ा भारी है।
क्यों?
जानकी जनरल नॉलेज में बहुत तेज है और तुम्हें तो जनरल नॉलेज है ही नहीं।
हाँ, क्यों मैं मजाक उड़ा रहा है?
हाँ?
जानकी से कैसे मिले, यही हमारी समस्या थी ना।
हाँ,
I am going to meet her in TV. In fact I am going to compete with her in quiz.
ऐसा मत करना माधव, कहीं प्रोग्राम के बीच तुम्हारी पोल खुल गई तो जानकी पर तुम्हारा फर्स्ट इंप्रेशन ही वर्स्ट इंप्रेशन हो जाएगा, ध्यान रखना।
बेवकूफ, उस दिन का क्विज कंपटीशन मैं ही जीतूंगा।
कैसे यार?
बाद में बताता हूं। नेक्स्ट इन द लिस्ट इस घर में कौन?
नेक्स्ट इन द लिस्ट इस घर में और एक इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है।
हाँ,
जानकी की माँ मैथिली है ना, उनके सगे मामा परिवार वालों ने उनका नाम रामचंद्र रखा था।
ओ,
हद से ज्यादा संगीत के दीवाने हैं।
हाँ।
संगीत संबंधी जो भी फिल्में देखते हैं उसी के किरदार में कुछ समय के लिए अपने आप को ढाल लेते हैं। बेशुमार दौलत के मालिक है, उनकी कोई औलाद नहीं है।
हाँ,
अपना गोपाल है ना, उसको गोद लेने की सोच रहे हैं।
शंकरा नाचे शरीर तेरा, देखकर नृत्य तेरा, झूमे मन मेरा। शंकरा।
छे!
बेटा गोपाल, तुम्हारे पापा सो रहे हैं क्या?
नहीं, अंदर नहा रहे हैं।
पद्मनाभन आजकल रोज नहाता है क्या?
हाँ।
तब तो काफी सुधर गया। पहले तो दो दिन में एक बार नहाता था।
हाँ हाँ।
बड़ा ही आलसी था तेरा बाप, मैं ये कैसे बताऊं तुझे, बड़ा ही निकम्मा था, यूजलेस फेलो।
हाँ।
<laughs> गुड मॉर्निंग जवाई बाबू।
गुड मॉर्निंग। क्यों मेरी पीठ के पीछे मेरी निंदा कर रहे थे क्या?
आ, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है।
लगता तो कुछ ऐसा ही था।
<laughs> नहा लिए हो?
बिल्कुल।
ऑफिस चल पड़े?
टाइम हो गया ना।
<laughs> ये लो।
क्या है?
प्रसाद है।
चलो ठीक है।
अपने नुक्कड़ वाले गणपति जी के मंदिर में भक्ति में लीन होकर गा रहा था, पुजारी ने प्रसाद दिया।
मामा, आप भक्ति में कुछ ज्यादा ही लीन हो गए थे। वो अपनी गली के नुक्कड़ पर गणपति जी का मंदिर नहीं, कृष्ण भगवान जी का मंदिर है।
क्या अनाप शनाप बोल रहे हो? गणपति जी और कृष्ण जी में अंतर नहीं मालूम मुझे। <laughs> गणपति जी की तो सूंड होती है ना।
<laughs> मुझे लगता है कि आपको गणपति और कृष्ण जी के बीच में अंतर नहीं मालूम है। सूंड और बांसुरी के बीच में अंतर नहीं दिखता है क्या? उस मंदिर में कृष्ण भगवान बांसुरी बजा रहे हैं, कृष्ण भगवान के मंदिर में गणपति का भजन गाए हैं।
बेटा, मैंने कृष्ण जी को गणपति समझकर उनकी प्रशंसा में दो भजन गा दिए तो क्या हुआ?
खैर छोड़िए, अगर आप भूलकर किसी फिल्म का गाना गा देते तो लोगों ने वहीं तुम्हें पकड़ कर मारना था।
आ, आ, उसे छोड़ो जवाई बाबू, एक जरूरी बात है।
क्या है?
तुम्हारा फ्रेंड वही म्यूजिक एकेडमी का सेक्रेटरी, उसके घर ले जाकर मुझसे गाना गवाया था ना। आवाज कैसी लगी इसको? इस बार वो गाने का मौका दे रहे हैं ना?
डेफिनेटली बोल दिया है और पक्का इरादा भी कर लिया है।
<laughs>
आपकी आवाज को रखकर म्यूजिक एकेडमी के मंच पर प्रोग्राम होता है तो दूसरी एकेडमी बनाने के लिए ईंटें इकट्ठी हो जाएंगी।
हाँ।
आप क्यों रिस्क लेते हैं? घर में बैठकर गाइए ना। बाल देखो विद्वानों जैसे।
<laughs> ये लीजिए रोटी का डब्बा, साथ में आम का अचार भी रखा है।
देखो मैथिली, और रोटी के साथ मुझे आम का अचार पसंद है, ये मैंने तुम्हें जरूर बोला था, लेकिन उसके लिए तुम इतना आम का अचार नहीं रखना चाहिए। डब्बा खोल के ढूंढने पर भी रोटी नहीं, आम का अचार ही मिलता है। क्या मैं पेट से तुम मुझे इतना आम का अचार खिला रही हो?
ओहो, आपको आम का अचार पसंद है इसीलिए रखा है।
अब भी मैं बोलता हूँ आम का अचार मुझे पसंद है, इसके लिए इतना नहीं रखना चाहिए। सच बोलता हूँ मामा, ऑफिस में लंच करते समय मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ, रोटी के साथ आम का अचार खा रहा हूँ या आम का अचार के साथ रोटी खा रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
थर्ड अंपायर से निर्णय लेना पड़ता है।
ठीक है।
इस तरह अचार की बौछार नहीं करनी चाहिए।
हाँ।
एक ही पीस रखो, थोड़ा सा बड़ा रखो।
हम्म, ठीक है, वो सब जाने दीजिए। आपकी भी जानकी नाम की एक बेटी है, समय पर उसके हाथ पीले करने हैं, इसके बारे में कभी आपने सोचा है?
अब अचानक जानकी की बात कहां से आ गई?
क्यों, पिछले ही महीने आपने मुझसे शर्त लगाई थी कि अगले मकर संक्रांति तक शादी करा दूंगा, क्या हुआ?
इस महीने किसी और से शर्त लगा ली।
क्या कहा?
सुनो मेरी बात को सब ध्यान से सुनो, और एक साल के लिए इस घर में जानकी की शादी के बारे में कोई बात नहीं करेगा। मैथिली, एक बात का तुम खास ख्याल रखना, इस दरमियान अगर तुमने लड़का ढूंढने की कोशिश की तो तुम्हें अभी बता देता हूं, उसके बाद जानकी की माँ भी तुम ही और बाप भी तुम ही हो।
और मैं?
चलो नाना भी तुम ही हो।
ओह,
क्या समझते हो तुम अपने बारे में? जवान बेटी की शादी फटाफट कर देनी चाहिए। एक बात सुनो, मैं अपने जीते जी जानकी की शादी करवा देना चाहता हूँ, तुम उसके खर्चे की परवाह मत करो।
वो क्या?
रिसेप्शन में मेरे ही संगीत का प्रोग्राम होगा।
मुझे पहले ही शक था।
हाँ, हाँ,
सुनिए, अगर शादी की यह शर्त हो तो शादी ही नहीं होने दूंगा मैं। भले ही जानकी सारी उम्र कुंवारी बैठी रहे। मन में तो अपने आप को तानसेन की औलाद समझते हैं ना। मैं बोलूंगा तो यकीन नहीं करोगी। कृष्ण भगवान के मंदिर में ये तुम्हारे मामा गणपति की महिमा गाकर आए हैं। इनकी वजह से एक दिन देवताओं में झगड़ा हो जाएगा।
ये देखिए, बात को बदलिए मत। हमारे इस घर में आपको किस चीज की कमी है? लेने देने की पूरी तैयारी कर रखी है, फिर किस बात की चिंता?
हाँ,
किस लिए इतनी फिक्र कर रहे हो? मामा जी के गोपाल को गोद लेने के बाद अपनी सारी जायदाद उसके नाम कर देंगे।
हाँ,
अगर उसमें से थोड़ा एडवांस मांग लेते हैं तो मना थोड़ी ना करेंगे।
हाँ,
मेरी बात सुनो मैथिली, जानकी की शादी के बारे में अब तुम बिल्कुल बात नहीं करोगी मामा, और तुम गाना नहीं गाओगे।
हाँ, ये ये क्या हो रहा है मैथिली? जानकी की शादी की बात पर जवाई बाबू इतने चिड़चिड़े क्यों हो जाते हैं?
यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा, लेकिन मैं इस बात को इतनी आसानी से नहीं छोड़ूंगी। अपनी जानकी की कुंडली को आश्रम में आए बाल योगी जी को जरूर दिखाऊंगी।
दिखाओ बेटी दिखाओ, अगर कुंडलियां ठीक बैठ जाती हैं तो तुरंत शादी पक्की कर दो, मगर लड़की
आत्मा है, सन्यासी हैं, उनके पास जाकर जानकी की कुंडली दिखाकर उसकी शादी कब होगी पूछें तो निश्चित बताएंगे।
<laughs>
मामा खाना तैयार करके डाइनिंग टेबल पर रख दिया है, जब भूख लगे तो जानकी को बुला लीजिएगा, परोसेगी। ऐसे ही गीत संगीत के पीछे दीवाने होकर मत बैठे रहिए, मैं चलती हूँ।
ठीक है ठीक है।
सो पद्मनाभन शर्त के मामले में जेंटलमैन है।
वो तो उन्होंने खुद ही कह दिया है कि जानकी की शादी के बारे में अगले साल तक कोई बात नहीं करेगा। माधव, तुम्हें जो एक साल का वक्त मिला है, किसी भी तरह इस शर्त को तुम्हें जीतना ही है। तुम्हें खास तौर पर संगीतकार बूढ़ों का ध्यान रखना होगा, क्योंकि जानकी से उनका खास लगाव है।
क्यों? हाँ,
इतना ही नहीं, जानकी उन्हीं से संगीत का पाठ भी सीखती है।
जानकी गाना भी गाती है क्या?
जानकी के बारे में तुम कुछ भी नहीं जानते हो क्या? सुन ले सजन, सुन ले सजन, इसी गाने से उन्होंने साबित कर दिया था कि वो बहुत अच्छा गाती है।
महान आदमी, मैं इस जानकी के बारे में नहीं, अपनी जानकी के बारे में पूछ रहा हूं।
इस जानकी की तुलना में भले वो ना आए, लेकिन अगर वो गाना चाहे तो उसे नो जानकी कोई नहीं कहेगा।
हाँ, अरे बाप रे, एस जानकी, नो जानकी, साहूकार जानकी, इन नामों के पुल क्यों बांध रहा है?
एक बात सुनो माधव, अगर उस खड़ूस बुड्ढे को तुमने किसी सभा में गाने का चांस दिला दिया तो उसी मंच पर वो जानकी का कन्यादान कर देगा।
हाँ देखेंगे। मेरा और जानकी का पहले से चक्कर चल रहा होता तो कोई बात नहीं थी, मगर यहाँ तो सारा वक्त घर वालों को अपडेट करने में लग रहा है।
हम्म हम्म
मैं जानकी से प्यार करके शादी करूंगा, ऐसी मैं शर्त भी लगा चुका हूं। इसका क्लाइमेक्स किसे मालूम?
हम्म
दीनू, मुझे तो लगता है जैसे मैंने भागती हुई चुड़ैल को गले लगाकर खुद को मुसीबत में डाल लिया हो।
तुम किसी भी बात की चिंता मत करो, मदद के लिए मैं हूं ना।
मैंने जिसे चुड़ैल बोला वो तुम ही हो।
हाँ?
<laughs>
हाँ, माधव, उधर देखना, तेरी जानकी आ रही है,
आ? क्या है? मुझे शर्म आ रही है।
देखना।
बोला ना मुझे शर्म आ रही है।
कहा ना देख।
जा यार, मैं नहीं देख सकता।
माधव, बहुत शर्म आती है तो तू हट, मैं संभाल लेता हूँ।
ए,
<laughs> बेटी जानकी कहाँ थी अब तक?
एग्जाम है ना नाना, कमरे में बैठ के पढ़ रही थी।
अच्छा, गोपी कहाँ है?
गोपी क्या लाइब्रेरी जाने के लिए कह रहा था, शायद तैयार हो रहा होगा।
हम्म। <laughs> जानकी, मैं रियाज करने जा रहा हूँ, वो आए तो मुझे बुला लेना। है?
दीनू, कौन है यार ये गोपी?
माधव, अपने दिल की धड़कनों को संभालो।
क्यों?
अब मैं तुम्हें जो अपडेट करने वाला हूँ उसे सुनकर तुम्हारे पांव तले से जमीन सरक सकती है। इस घर के एक पोर्शन में किराए पे रहता है गोपी, महाबुद्धिशाली है।
हाँ?
कॉलेज के सारे सब्जेक्ट्स में वही आता है फर्स्ट। इतना ही क्यों, तुम्हारी जानकी को वही तो पाठ पढ़ाता है।
ये सब तुम मुझे क्यों बता रहे हो?
क्यों मधु, तुम्हें झटका नहीं लगा? गोपी का जानकी को पढ़ाना मुझे ही खलता है।
हाँ?
मुझे लगता है ये जो गोपी है ना, वो मेन विलन बन जाएगा तुम्हारी लव स्टोरी में।
पहेलियां क्यों बुझा रहा है? जानकी गोपी से प्यार करती है क्या?
वो सब मैं नहीं जानता, लेकिन ये गोपी जो है ना, जानकी को बहुत चाहता है।
ओह
माधव, गोपी एक अच्छा पढ़ने वाला लड़का है।
हाँ।
जानकी को अच्छा पढ़ने वाले बहुत पसंद है। One plus one is equal to two. अगर जानकी भी गोपी से प्यार करती है तो इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है। ये गुपचुप प्रेम कहानी है, समझ ले।
गोपी, गोपी।
हाँ जानू, क्या बात है?
देख लिया माधव, ये गोपी जानकी को कितने प्यार से बुलाता है। जानू जानू कहता है। क्यों इतना अपनापन? क्योंकि ये गुपचुप प्रेम कहानी है।
अबे गोपी बाहर निकल बे।
जानू, मैं जरा लाइब्रेरी जाके आता हूँ।
दीनू, यही गोपी है क्या?
यही तो है गोपी।
जानकी को जो लाइन मारता है यही गोपी है क्या?
कहा ना, यही वो गोपी है, I am sure.
लेकिन ये तो मेड इन चाइना दिखता है यार।
हाँ, मैं बताना भूल गई, कल हमारे यहाँ टीवी स्टेशन से कुछ लोग आए थे। ये जो क्विज प्रोग्राम होता है ना, उसे कुछ नए तरीके से कंडक्ट करने की बात कर रहे थे।
किस तरीके से जानू?
कुछ खास नहीं गोपी, अधिकतर क्विज प्रोग्राम्स में स्कूल स्टूडेंट्स या फिर कॉलेज स्टूडेंट्स ही पार्टिसिपेट करते हैं ना।
मिस जानू, खड़ी क्यों हो? बैठ जाओ ना, मेरे पैर कितने दर्द हो रहे हैं। My God.
हद से ज्यादा चिपकू है यार, बात बात में जानू मिस जानू मिस कह रहा है। ये सब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मैं अभी उसकी खबर लेता हूँ।
माधव, मैंने बताया था ना कि ये गुपचुप प्रेम कहानी, हौसला रखो।
मिसाल के तौर पे अलग अलग मोहल्ले में जाकर छह आदमियों को सेलेक्ट करके उनके बीच एक क्विज कंपटीशन कंडक्ट करते हैं। इस बार हमारे मोहल्ले का चुनाव किया है।
मगर उन्हें कैसे पता चला जानू?
कुछ खास नहीं गोपी, हमारे मोहल्ले के सभी के एड्रेस की पर्ची बनाकर लॉटरी निकाल के तीन आदमियों को सेलेक्ट किया है।
जानता हूँ जानता हूँ, इसके आगे मैं बताता हूँ। उन तीनों को अपना अपना पार्टनर लाना है।
परफेक्ट। गोपी, तुमसे पूछे बिना अपने पार्टनर के लिए तुम्हारा नाम लिखवा दिया, प्रॉब्लम तो नहीं है ना?
ये कैसा सवाल पूछ लिया जानू मिस, तुम्हारा जोड़ीदार बनने की बरसों से ख्वाहिश है मेरी।
उन्होंने सच में अपना पार्टनर लाने के लिए बोला है, ये उसको जोड़ीदार कह रहा है।
उसने जोड़ीदार बोल दिया, जानकी ने मना किया क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि ये गुपचुप प्रेम कहानी है।
ठीक है जानकी, मैं और तुम एक जोड़ी,
बार बार जोड़ी जोड़ी कह रहा है यार।
हम्म।
बाकी के दो पेयर कौन कौन हैं?
देखा, ये अकेली जोड़ी है, बाकी सब पेयर है।
वो सब सस्पेंस है, प्रोग्राम के दिन ही पता चलेगा। क्या गोपी सब अपने मोहल्ले के ही होंगे?
तुम किसी बात की फिक्र मत करो जानू मिस, इस बार इस क्यूज प्रोग्राम को हमसे कोई नहीं जीत पाएगा।
इस मोहल्ले में हमसे ज्यादा बुद्धिमान कोई हो ही नहीं सकता।
इतना अकलमंद है, बाहर आने तो देखता हूँ।
I totally rely on you. इस क्विज प्रोग्राम में अगर मैं जीत गई ना तो कॉलेज में मेरे नाम की वाह वाह हो जाएगी।
तुम फिक्र मत करो जानू मिस, तुम्हारी जीत में ही तो मेरी जीत है।
देखा तुमने, क्विज प्रोग्राम जीत कर ये क्या साबित करना चाहता है? ये पूरी तरह से चिपकना चाहता है। अब तो जानकी को गोपी से छुटकारा दिलाए बिना मेरा काम पूरा नहीं होगा। दीनू, तुम्हारी टीवी स्टेशन में जान पहचान है क्या?
क्यों रे?
कैसे भी मुझे इस क्विज प्रोग्राम में हिस्सा लेकर जीतना है। मैं गोपी से बुद्धिशाली हूँ तभी ये प्रूफ होगा, तब जानकी मुझसे प्यार करने लगेगी। इसीलिए पूछ रहा था कि टीवी स्टेशन में तुम्हारी जान पहचान है क्या?
माधव, टीवी स्टेशन में मैं बहुत लोगों को जानता हूँ, लेकिन उनमें से मुझे कोई नहीं पहचानता।
हाँ। हम्म।